StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
यूपीएससी में freedom struggle ऑफ इंडिया एक बहुत ही एक्सप्लिसिटली मेंशन टॉपिक है। काफ़ी सारे सवाल इस पर बनते हैं और लगभग हर साल freedom struggle के ऊपर हम प्रीलिम्स और मेंस दोनों में क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आपका अपकमिंग प्रीलिम्स काफ़ी ज़्यादा पास है और ऐसे में ज़रूरी है कि freedom struggle में सबसे मुख्य भूमिका निभाने वाले उस लीडर के बारे में हम कुछ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ों को जान लें, जो कि हैं gandhi जी। gandhi जी ने बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानियों की तरह ही freedom struggle में अपनी कंट्रीब्यूशन दी। अब सवाल इन पर ज्यादा आते हैं, that is why this video is going to be extremely important for you. So इनको अगर हमने समझना है, gandhi जी के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट चीजें समझनी है, तो देखो सोर्सेज तो बहुत हैं, लेकिन उन सोर्सेज में जनरली आपको उनके इंडिया की कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में पता लगता है। वो शुरुआत उसकी हो जाती है चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा के सत्याग्रह से, and non cooperation, civil disobedience, individual satyagraha, quit India movement etcetera, ये सब कुछ चलता रहता है और इसके बारे में काफी हम जानते हैं। बट हम अक्सर गलती करते हैं कि gandhi जी के साउथ अफ्रीका के स्ट्रगल के बारे में हम कुछ भी पढ़ के नहीं जाते। तो आज इस वीडियो में हम जो gandhi जी के बारे में पढ़ने जा रहे हैं उसको इस हिसाब से डिवाइड करेंगे कि उनके साउथ अफ्रीका और उनके इंडिया की इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस को हम देखेंगे। तो अगर हम gandhi जी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, gandhi जी के इमरजेंस के ऊपर बेसिकली ये वीडियो रहने वाला है, तो इसको दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है। इनका काफी हिस्सा, अपने जीवन का काफी हिस्सा उन्होंने साउथ अफ्रीका में व्यतीत किया था, तो इसलिए साउथ अफ्रीका में उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस बहुत जरूरी होने वाली हैं। और यूपीएससी के बदलते पैटर्न को देखते हुए आपको मैं बताना चाहूंगा कि इस टॉपिक को आप छोड़ नहीं सकते। पिछले कुछ सालों में यूपीएससी द्वारा कंडक्ट किए अलग-अलग एग्जाम में इस डोमेन से भी सवाल पूछे गए हैं। So it's important for us that we cover this domain as well. तो यहां पर हम gandhi जी की बैकग्राउंड को समझते हुए उनके साउथ अफ्रीका के एक्सपीरियंस को देखेंगे, जिसमें कि पहली बार उनको रेशियल ह्यूमिलिएशन कब सहनी पड़ी और जो साउथ अफ्रीका में उनका संघर्ष रहा था उसके बेसिकली दो फेज थे, उनको हम समझेंगे। पहले फेज में इन्होंने मॉडरेट अप्रोच फॉलो की, यानी कि बहुत ज्यादा अंग्रेजों के खिलाफ नहीं थे। उसके बाद जब मॉडरेट अप्रोच से कुछ अचीव नहीं हुआ तो इन्होंने एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच फॉलो की, और यही वो अप्रोच है जब इन्होंने अपने सत्याग्रह के मेथड्स को साउथ अफ्रीका में सबसे पहले अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया। इसके बाद वो भारत में आएंगे और भारत में सबसे पहले उनके जो अर्ली स्ट्रगल्स रहे हैं वो हैं चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा सत्याग्रह, और इन सत्याग्रह के सिग्निफिकेंस के बारे में हम बात करेंगे। साथ ही कुछ एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस करेंगे। सो आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, अंत तक जरूर बने रहिए। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप 2024 के यूपीएससी एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं तो टीम studyiq आपके लिए लेके आई है P2I batch. P2I का मतलब है प्रीलिम्स टू इंटरव्यू। ये एक यूनिक बैच है जिसमें आपको प्रीलिम्स से लेके इंटरव्यू तक हर स्टेज की आपकी तैयारी करवाई जाएगी और एक बार एनरोल करने पर आपको किसी भी स्टेज के लिए अलग से पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है।
यानी कि आपके लाइव फाउंडेशन बैचेस होंगे, आपके मेंटोरशिप भी दी जाएगी जहां पे आपको एक मेंटोर असाइन किया जाएगा और उनसे आप बेसिकली टच में रह के जो रोज दिक्कतें आती हैं कई बार कि बुक्स नहीं समझ आ रही, स्ट्रैटेजी नहीं समझ आ रही, टाइम टेबल नहीं बन रहा, वो बातें आप उनके साथ कर सकते हैं। लाइव क्लासेस के साथ साथ आपको रिकॉर्डेड वीडियोस भी मिल जाती हैं, जस्ट इन केस आपने कोई क्लास मिस कर दी हो। आपको बुक्स दी जाएंगी, पंद्रह से ज्यादा बुकलेट्स इस कोर्स में मिलेंगी आपको। चार बुक्स जिस दिन आप रजिस्टर करेंगे उसी दिन आपके घर के लिए डिस्पैच करवा दी जाएंगी, जो आपको पांच से छह दिन में रिसीव हो जाएंगी। इसी के साथ साथ प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स अलग से एक्स्ट्रा चार्जेस के साथ खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, ये इसके बीच में ही इंक्लूडेड है। ठीक है, तो दो हज़ार चौबीस में जनवरी ऑनवर्ड्स प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स आपका स्टार्ट हो जाएगा और उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा पे करे बिना आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। Test series with video solutions भी इसमें रहेगा, मेंस का क्रैश कोर्स भी रहेगा, answer enrichment programme, daily answer evaluation, weekly revision test of MCQ, सब कुछ है इसमें। ठीक है, इनफैक्ट आपको एक इंसेंटिव भी दिया गया है, अगर आपने प्रीलिम्स को क्लियर किया तो दिल्ली एनसीआर में studyiq के हॉस्टल में आपको रहने का मौका मिलेगा। यहां पर पर्सनल अटेंशन के जरिए आप अपने मेंस के आंसर राइटिंग को बहुत एनरिच कर सकते हैं, नर्चर कर सकते हैं और ये उन्हीं बच्चों को फ्री में रहने का मौका मिलेगा जिनका दो हज़ार चौबीस का प्रीलिम्स क्लियर है। सो हैविंग सेड दैट, ठीक है, इंटरव्यू की गाइडेंस भी मिलेगी। हैविंग सेड दैट, आपको बस इतना बताना है कि ये बैच की क्लासेस बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली हैं। सिक्स्थ बैच बीस मई को और सेवंथ बैच पच्चीस मई को शुरू होने वाला है। सिक्स्थ सुबह का है और सेवंथ शाम छह बजे का बैच है। और इस बैच की अदरवाइज कीमत थोड़ी सी महंगी है बिकॉज जो भी यूजफुल चीज होती है, ठीक है, जिस चीज की वैल्यू होती है वो इतनी सस्ती तो मिलती नहीं, but team study I Q believe करता है क्वालिटी और अफोर्डेबल पढ़ाई में। ठीक है, तो इस बैच में क्वालिटी को मेंटेन करते हुए हम इसको अफोर्डेबल बना रहे हैं। अफोर्डेबल बनाने के लिए आप सी एस लाइव कोड अगर यूज करेंगे तो आपको इसमें मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, हैविंग सेड दैट, अब आपको झलक भी मिल जाएगी। ठीक है, बेसिकली ये जो लेक्चर जिस तरीके से यहां पर होगा इसी प्रकार से हम क्लासेस में भी यही अप्रोच रखते हैं। ठीक है, बस फर्क यह है कि वहां पर लाइव इंटरेक्शन के जरिए अगर आपको कोई डाउट आता है, कोई शंका आती है, तो हम इंटरेक्ट कर लेते हैं, एक दूसरे से बात कर पाते हैं। ठीक है, और स्पेशल डाउट सेशंस भी होते हैं, just in case common doubt, सभी बच्चों को कॉमन डाउट आ रहा है तो हफ्ते में एक दिन उन स्पेशल डाउट्स के लिए रखा जाता है। ठीक है, ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप मुझे चंदन लर्निंग के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। ये एक टेलीग्राम चैनल है जहां पर बहुत सारा इंटरेस्टिंग रेलिवेंट कंटेंट मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूं from time to time. And Instagram पे आप मुझे हेलो डॉट चंदन शर्मा पर फॉलो कर सकते हैं। चलिए, गांधी जी के बारे में अगर मैं बताऊं तो इनका संघर्ष या इनके बारे में अगर हमने यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना है तो ये जर्नी साउथ अफ्रीका में जब ये गए थे वहां से शुरुआत होती है। अब साउथ अफ्रीका में गए क्यों? ठीक है, 1893 में साउथ अफ्रीका में गए थे महज 24 साल की उम्र में। लंदन से पढ़े हुए एक बैरिस्टर थे, वकील थे, गुजरात पोरबंदर को बिलोंग करते थे, तो गुजराती भी अच्छी थी और अंग्रेजी भी काफी अच्छी थी और कानून की भी जानकारी थी। हुआ ये कि इनके एक मित्र थे, ठीक है, इनके एक मित्र थे अब्दुल्ला हाजी आदम जावेरी, ठीक है, ये रन करते थे दादा अब्दुल्ला एंड कंपनी। इस कंपनी में आयात निर्यात का काफी सारा कारोबार चलता था। साउथ अफ्रीका से और गुजरात के बंदरगाह से काफी सारा मटेरियल का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता था। लेकिन हुआ ये कि इनके छोटे भाई, ठीक है, इनके छोटे भाई अब्दुल करीम जवेरी की वजह से थोड़ा सा आ, मतलब उनकी वजह से नहीं, अनजाने में कह लीजिए, ठीक है, या कुछ भी कह लीजिए, थोड़ी कहीं ना कहीं कुछ चूक हो गई जिसकी वजह से इनके ऊपर एक लीगल केस आ गया। अब उसकी डिटेल में जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि दादा अब्दुल्ला कंपनी में एक लीगल केस आ गया। इस लीगल केस की सोल्यूशन के लिए, क्योंकि बहुत से इनके रिकॉर्ड्स गुजराती में थे, ठीक है, तो एक ऐसे व्यक्ति की जरूरत थी जिसको गुजराती का भी ज्ञान हो, कानून की भी जानकारी हो और कानून की जानकारी के साथ साथ वो अंग्रेजी भी अच्छी खासी बोल लेता हो। तो इसलिए Gandhi ji was the perfect choice to solve this Dada Abdullah case. ठीक है, तो फिर क्या था, कुछ नहीं, इन्होंने इनकी फ्लाइट, फ्लाइट तो नहीं थी खैर उस टाइम पर, जहाज से ही ट्रैवल करते थे, ठीक है, तो साउथ अफ्रीका में ये आ गए और इनके केस के लिए इन्होंने स्टडी करना स्टार्ट कर दिया। साउथ अफ्रीका में आकर एक यंग लड़के को बहुत ही अलग तरीके का कल्चर दिखा। ये लंदन में पढ़े हुए थे, इन्होंने लॉ की पढ़ाई की थी। लंदन में लॉ, इक्वालिटी, डेमोक्रेसी, लिबर्टी, ये सारे फैक्ट्स, ये सारे कॉन्सेप्ट्स से ये एक तरीके से इनकी नॉलेज थी। और इनको, इनका ये मानना था कि अंग्रेज बेसिकली, अंग्रेजों की बेसिक नेचर न्याय की तरफ है, ठीक है। लेकिन साउथ अफ्रीका में जिस तरीके का इन्होंने रेशियल ट्रीटमेंट देखा, उसने इनकी और भारत की एक तरीके से नियति ही बदल दी, भविष्य बदल गया। हुआ क्या कि जब दादा अब्दुल्ला का केस देखने के लिए साउथ अफ्रीका में आए, तो दादा अब्दुल्ला क्योंकि थोड़े से पर, दादा अब्दुल्ला कंपनी के लोग, ठीक है, जावेरी जी, ये थोड़े से परेशान थे और ये चाहते थे कि गांधी जी को बेस्ट ट्रीटमेंट मिले ताकि वो अपना कंसंट्रेशन केस के ऊपर लगा सके। तो उन्होंने इनके लिए कहीं से फर्स्ट क्लास टिकट अरेंज की। बट साउथ अफ्रीका में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन इतनी ज्यादा थी कि अगर कोई कलर्ड पर्सन, कलर्ड पर्सन मतलब वो निग्रो भी हो सकता है, इंडियन भी हो सकता है, डार्क स्किन है उसकी, यूरोपियन नहीं है, कलर्ड पर्सन मतलब नॉन यूरोपियन पर्सन, अगर वो फर्स्ट क्लास की टिकट लेकर फर्स्ट क्लास डब्बे में बैठ जाता है तो वो अलाउड नहीं था। हुआ ये कि गांधी जी इस बात से अनजान थे, वो बैठ गए आराम से, बहस हुई, ठीक है, और एक वाइट व्यक्ति ने ट्रेन रुकवा के उनको ट्रेन से धक्का दे दिया और वो बाहर गिर गए। ये इंसिडेंट जून 7, 1893 में हुआ और इनको धक्का देके गिराया गया पीटर मैटर्सबर्ग के स्टेशन पे, जो कि साउथ अफ्रीका में है। इस इंसिडेंट ने, ये इंसिडेंट गांधी जी की लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट था, ठीक है, और इसी टर्निंग पॉइंट के चलते इंडिया का भी, इंडिया का फ्रीडम स्ट्रगल के साथ भी इसका कनेक्शन बन गया। दूर, ठीक है, एक मतलब इंडियन ओशन के उस पार साउथ अफ्रीका में एक इंसिडेंट होता है और गांधी जी और Indian freedom struggle आपस में यहाँ पे इनडायरेक्टली कनेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद गांधी जी को साउथ अफ्रीका में भ्रमण, थोड़ा सा ट्रैवल करना पड़ना था, तो जोहानसबर्ग नाम की एक जगह पे उनको स्टे की जरूरत थी, लेकिन उनको कुछ स्टे करने को कोई जगह नहीं मिली और ये ठंड का समय था, ठीक है। ठंड के समय में आप जानते हैं कि साउथ अफ्रीका सदर्न हेमिस्फीयर में आ जाता है और सदर्न हेमिस्फीयर में जून जुलाई के महीनों में सर्दियों का समय होता है, ठीक है। ये चीज आपको <laughs> पता रहे, कहें कि जुलाई के महीने में भाई ये तो गर्मियों का सीजन है, तो साउथ अफ्रीका सदर्न हेमिस्फीयर में है, तो चीजें उल्टी हो जाती हैं वहां पे, राइट। तो यहाँ पर ज्यादातर हो, होटल्स, रेस्ट रूम्स सिर्फ यूरोपियंस के लिए थे, तो अगेन इनको बिना किसी कमरे के आ, रुकना पड़ा और इसने भी रेशियल ह्यूमिलेशन के चलते गांधी जी के ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट डाला। इस चीज को देखते हुए गांधी जी ने कहा कि हमें ऑर्गेनाइज करना चाहिए खुद को और अपने अधिकारों की लड़ाई लड़नी चाहिए। और साथ साथ उन्होंने दादा अब्दुल्ला कंपनी का जो केस था, ठीक है, उसमें भी उन्होंने जो रेलिवेंट चीजें थी, जो केस था वो बेसिकली उन्होंने सॉल्व कर दिया और उनका काम बेसिकली साउथ अफ्रीका से खत्म हो गया, ठीक है। अब साउथ अफ्रीका में उनके वापस जाने की तैयारी हो रही थी, ठीक है, कि इंडिया वापस जाएंगे, लेकिन गांधी जी के दिमाग पर इन दो इंसिडेंट्स का काफी ज्यादा असर था। और जब उनकी फेयरवेल पार्टी हो रही थी, उस फेयरवेल पार्टी में उनकी नजर पड़ी नेटल मर्क्यूरी नाम के एक अखबार की हेडलाइन के ऊपर। उस हेडलाइन पर लिखा था, proposed bill of Natal government to disenfranchise Indians. Disenfranchise का मतलब होता है कि जो इंडियंस साउथ अफ्रीका में मौजूद है, नेटल बेसिकली साउथ अफ्रीका के एक जगह है, ठीक है, उसी देश के अंदर, तो वहां पर जो इंडियंस रहते हैं उनको वोट करने का अधिकार नहीं मिलेगा। ये झलक लेते ही गांधी जी को रियलाइज हुआ कि शायद अभी वापस जाने का समय नहीं है, ये रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के लिए मुझे कुछ करना पड़ेगा। और इसी के चलते उन्होंने अपना एक्टिविज्म स्टार्ट करने का फैसला किया वहीं पर, और उनकी फेयरवेल पार्टी एक कॉन्फ्रेंस बन गई, ठीक है, to decide upon the strategy जिसको वो फॉलो करेंगे to fight against these injustices happening in South Africa, ठीक है। तो इनका अब जो स्ट्रगल साउथ अफ्रीका में है उसको दो अप्रोचेस में डिवाइड किया जा सकता है। पहली अप्रोच है मॉडरेट अप्रोच, 1892 से लेके 1906, ठीक है, दिस इज बेसिकली 1893, जब वो साउथ अफ्रीका में आए थे, 1893 से लेके 1906 तक ये अप्रोच उन्होंने फॉलो की। और एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच 1906 से लेके 1914-15 तक ये रही, ठीक है, ये अप्रोच इन्होंने फॉलो की। तो मॉडरेट अप्रोच में ये प्रेयर, पिटीशन और प्रोटेस्ट फॉलो करते थे, यानी कि चिट्ठियां लिखते थे सरकार को कि आपकी ये पॉलिसी गलत है, इसको चेंज कीजिए। पिटीशन लिखते थे, ठीक है, बहुत सारे लोगों के पिटीशन होता है कि एक आपने डॉक्यूमेंट ड्राफ्ट किया, उसमें अपनी डिमांड्स रखी, बहुत सारे लोगों के सिग्नेचर्स लिए और सभी लोगों के बिहाफ पर आप वो अर्जी सरकार को दे रहे हो कि अपनी पॉलिसी को ठीक करो, राइट। तो ये मॉडरेट अप्रोच स्टार्टिंग में इन्होंने फॉलो की, लेकिन उसके बाद इनको जब लगा कि इससे कोई असर हो नहीं रहा अंग्रेजों के ऊपर, उन्होंने फैसला किया कि अब पानी सिर से ऊपर निकल रहा है, ये कितनी देर तक हम ये इनजस्टिस झेलेंगे।
तो उन्होंने एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच फॉलो की। यहां पर पहली बार उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस, पैसिव रेजिस्टेंस और सत्याग्रह की पॉलिसी को फॉलो किया। ठीक है, तो इसकी डिटेल अब थोड़ी सी हम समझते हैं। सबसे पहला स्ट्रगल जो गांधी जी का अपने जीवन और साउथ अफ्रीका में था, ठीक है, गांधी जी ने जो साउथ अफ्रीका में किया ना, वो इंडिया में आने से बहुत पहले कर लिया था। ठीक है, जब तक इंडिया में अभी कांग्रेस बनी थी, सूरत स्प्लिट हो रहा था, बहुत सारी चीजें हो रही थी। ठीक है, गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में उससे पहले काफी कुछ कर लिया था। तभी जब वो इंडिया आए तो इंडिया में आने से पहले ही वो यहाँ पर पॉपुलर थे, तभी वो फ्रीडम मूवमेंट भी लीड कर पाए और उनमें जो मास लीडरशिप की क्वालिटीज आई वो भी साउथ अफ्रीका में आई। सत्याग्रह भी सबसे पहले साउथ अफ्रीका में उन्होंने यूज किया। तो उसको समझते हैं कि क्या वो चीजें थी। तो सबसे पहला जो गांधी जी का स्ट्रगल रहा था वो रहा था डिसइनफ्रेंचाइजमेंट बिल, और वहां पर इस अनैतिक बिल से लड़ने के लिए उन्होंने Indian Natal Organisation South Africa में फॉर्म की। ठीक है, Indian Natal Organisation, Natal again ये साउथ अफ्रीका का एक शहर है। तो हुआ ये कि यहां पर जैसा मैंने आपको बताया कि फेयरवेल हो रही थी, लेकिन फेयरवेल के टाइम पर उनका ध्यान उस हेडलाइन पे पड़ा। उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया कि हम एक्शन लेंगे इस बिल के खिलाफ। तो उन्होंने क्या किया, क्योंकि यहाँ पे वो मॉडरेट अप्रोच फॉलो कर रहे हैं, तो उन्होंने एक पिटीशन बनाई। उस पिटीशन पे 400 इंडियंस जो नेटल में रह रहे थे, साउथ अफ्रीका में रह रहे थे, उनके सिग्नेचर्स लिए और कहा कि हम नेटल की सरकार को ये सबमिट करते हैं। नेटल की सरकार ने फैसला लेने से मना कर दिया। ठीक है, इसके बाद उन्होंने कहा कि अच्छा चलो, अगर 400 नंबर आपको कम लग रहा है तो हम 10,000 लोगों के सिग्नेचर्स लेंगे। तो इन्होंने लगभग पूरा वाइड कैंपेन करवा के 10,000 इंडियंस का साइन लेके अब नेटल की सरकार को नहीं बल्कि जो लंदन में कॉलोनियल ऑफिस है, लंदन में बैठा कॉलोनियल ऑफिस जो ब्रिटिश की अलग अलग जगहों पर कॉलोनीज थी, उनकी कोऑर्डिनेशन बेसिकली करता था कि लंदन में एक सेंटर था, वो जो अलग अलग कॉलोनीज के इश्यूज हैं वहां पर बताए जा सकते थे। तो इन्होंने लंदन ऑफिस में ये अर्जी दी। लंदन ऑफिस ने जब ये देखा उसको लगा अजीब। उसने कहा कि ब्रिटिश क्राउन के सब्जेक्ट्स, ठीक है, ब्रिटिश क्राउन के सब्जेक्ट्स इक्वल हैं, इनका यह मानना था। और इनका कहना था कि ब्रिटिश एक ब्रिटिश कॉलोनी में मौजूद ब्रिटिश सब्जेक्ट्स जो दूसरी जगह को बिलोंग करते हैं उनके अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकती। यानी कि साउथ अफ्रीका भी अंग्रेजों की कॉलोनी था, ठीक है, वहां पे जो मौजूद इंडियंस थे वो कहां से थे? इंडिया से। इंडिया भी अंग्रेजों की कॉलोनी है। तो इंडियंस अगर साउथ अफ्रीका में आते हैं तो ऐसी डिस्क्रिमिनेशन उनके साथ नहीं होगी, ठीक है। और डिसइनफ्रेंचाइजमेंट बिल में बेसिकली क्या था कि वोटिंग राइट्स इनके छीने जा रहे थे जो इंडियंस वहां पर मौजूद थे, राइट। तो वोटिंग राइट्स तो जरूरी होते हैं, अगर आप पे एट्रोसिटी हो रही है और आप सरकार से खुश नहीं है तो वोटिंग राइट्स से आप अपना आक्रोश व्यक्त कर सकते हैं, एक एक्सप्रेशन, अभिव्यक्ति होती है कि सरकार किस तरह की बननी चाहिए। इन्होंने कुछ इस तरह से, ठीक है, हम बहुत डिटेल में एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें जाने की जरूरत नहीं है, बट इसमें आप ये याद रखें कि इन्होंने वेल्थ को एक क्राइटेरिया इस हिसाब से बनाया कि ठीक है, जिसके पास एक सेट लेवल ऑफ वेल्थ है, राइट, वही इंसान वोटिंग कर सकता है, जिसने बहुत सारे इंडियंस का वोटिंग राइट उनसे छीन लिया, ठीक है। उन्होंने कंडीशन ये रखी थी कि 50 पाउंड्स की एक कोई प्रॉपर्टी यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। तो उस टाइम पे फिफ्टी पाउंड की अच्छी खासी वैल्यू थी, ठीक है। तो बहुत सारे इंडियंस यहाँ पे उनको डिसएनफ्रेंचाइज कर दिया गया। कॉलोनियल ऑफिस ने जब डायरेक्शंस दी कि इस बिल को हटाया जाए, तो नेटल की सरकार ने बड़ी ही चालाकी से इस बिल को अमेंड तो कर दिया, लेकिन अमेंडेड फॉर्म में फिर भी पास कर दिया और उसका जो इंपैक्ट था कुछ खास हुआ नहीं। तो गांधी जी को लगा कि यहाँ पर गड़बड़ है, मैं जो लंदन में पढ़ के आया हूँ जस्टिस के बारे में, डेमोक्रेसी के बारे में, राइट, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बारे में, तो वो चीज़ें यहाँ पर अंग्रेज़ों का रवैया थोड़ा अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर इनको पहली बार एहसास हुआ कि शायद अंग्रेज करनी और कथनी में इनका फर्क है, ठीक है। ये जब लंदन में कोई भी पढ़ता है ना तो उनको ये लगता है कि अंग्रेज बड़े अच्छे हैं, ठीक है, वहाँ की पढ़ाई, वहाँ का तौर तरीका बिल्कुल अलग था, लेकिन यहाँ पर अपनी कॉलोनीज में, चाहे वो इंडिया हो चाहे साउथ अफ्रीका, इनका रवैया बहुत डिफरेंट था, राइट। इसके बाद अगर इनके संघर्ष की बात करें तो साउथ अफ्रीका में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन कंटिन्यू चल रही थी और बहुत से ऐसे यूरोपियंस, ठीक है, वहां की नेटल की सरकार, साउथ अफ्रीका की सरकार अक्सर ये एलिगेशन लगाती थी कि इंडियंस जो है ना, ये नाटे पतले, ये क्या करेंगे, ये मर्दों वाले काम कर नहीं सकते, ठीक है। रेसिस्ट होने के साथ साथ वो सेक्सिस्ट भी थे, ठीक है। वो कहते थे कि इंडियंस जो है उनका डील डॉल ऐसा है ही नहीं कि वो मैनली वर्क कर सकें। तो गांधी जी ने उनको कड़ा जवाब देने के लिए एक मौका ढूंढा, वो मौका उनको मिला बोअर वॉर्स में, ठीक है। बोअर वॉर्स चल रही थी 1899 से लेकर 1902 में, ठीक है। बोअर का बेसिकली मतलब होता है कि डच ओरिजिन के कुछ लोग साउथ अफ्रीका में आकर सेटल हो गए और वहां पर उन्होंने एग्रीकल्चर करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, और वहां पर आके बस गए। तो बोअर का बेसिकली मतलब होता है फार्मर इन डच, ठीक है। तो साउथ अफ्रीका की भाषा में, not in Dutch, in South African language Boer मतलब फार्मर, ठीक है। अब ये लोग जो सेटल हुए थे बोअर्स डच ओरिजिन के, ये बहुत देर से अपनी जमीनों की कल्टीवेशन कर रहे थे, लेकिन क्योंकि ब्रिटेन ने अब साउथ अफ्रीका को कॉलोनाइज कर लिया है, तो जिस प्रकार से इंडियन पेजेंट को उन्होंने परेशान किया, ब्रिटिश इनको भी परेशान कर रहे थे, और जिस प्रकार से कई जगहों पर पेजेंट रिवोल्ट्स होते थे, उसी प्रकार बोअर्स, ठीक है, ये कम्युनिटी डच ओरिजिन के जो फार्मर्स थे, second and third generation people, उन्होंने भी डिसाइड किया कि हम जवाब देंगे, रेजिस्ट करेंगे, और ब्रिटिश और बोअर में वॉर शुरू हो गई, ठीक है। अब यहां पर गांधी जी ने किसी की साइड नहीं ली थी, लेकिन इन्होंने कहा कि वॉर तो गलत है, यहां पर हम क्या कर सकते हैं, हम एक एम्बुलेंस सर्विस स्टार्ट करते हैं कि जो भी जख्मी और घायल लोग हैं उनके लिए गांधी जी ने नेटल इंडियन एम्बुलेंस कॉर्प्स ये स्टार्ट किया इन 1899। जब इन्होंने ये सर्विस प्रोवाइड की, इसमें बहुत से यूरोपियंस भी घायल होते थे, उनको भी बचा लिया गया, ठीक है, और बोअर्स का भी टू सम एक्सटेंट, ठीक है, वहां पे भी कोशिश की गई कि ह्यूमैनिटेरियन लेवल पर अगर किसी को बचाया जा सकता तो बचाया जाए, बट प्राइमरीली इन्होंने अंग्रेजों को ही सर्व किया था। अंग्रेजों ने गांधी जी के इस जेस्चर को बहुत ही सराहा, वो बहुत इंप्रेस हुए, ठीक है। और जो मिथ थी कि इंडियंस हैवी काम नहीं कर सकते, फिजिकल काम नहीं कर सकते, गांधी जी ने ये मिथ बर्स्ट कर दी। और नेटल इंडियन एम्बुलेंस कोर के चलते ही गांधी जी को केसरे हिंद का टाइटल भी मिला।
Gandhi जी को केसरे हिंद का टाइटल मिला, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस पर एमसीक्यू बन सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि Gandhi जी ने केसरे हिंद टाइटल कौन से आंदोलन या क्या ऐसा अंग्रेजों ने किया जब Gandhi जी ने केसरे हिंद का टाइटल गिव अप कर दिया, पहली चीज, ठीक है, रॉलेट सत्याग्रह, ये सब कुछ याद आ रहा होगा आपको। और दूसरी चीज आपसे ये पूछी जा सकती है कि ये केसरे हिंद का टाइटल Gandhi जी को मिला किस वजह से था, तो ये बोअर वॉर्स में नेटल इंडियन एम्बुलेंस कोर की वजह से मिला था। So this is a potential MCQ related fact, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि अगर ऐसा सवाल आता है तो आप कॉन्फिडेंटली एग्जाम में उसको मार्क कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद Gandhi जी के ऊपर कुछ किताबों का असर था, मैं अभी वो किताबें भी बताऊंगा, उनके ऑथर्स भी बताऊंगा और उन किताबों की थीम भी बताऊंगा। लेकिन पहले देखते हैं कि उन किताबों के असर से इन्होंने किया क्या। जब ये संघर्ष सारा चल रहा था तो Gandhi जी को लगा कि हमें एक मास मूवमेंट की जरूरत है। मास मूवमेंट में लाइक माइंडेड लोगों का एक साथ रहना जरूरी है। तो उस एक साथ रहने के लिए इन्होंने कम्युनिटी लिविंग और कंस्ट्रक्टिव वर्क के बारे में सोचा और आश्रम जैसी चीज लोगों को करीब ले आती है, ठीक है। एक ही ऑब्जेक्टिव के साथ लाइक माइंडेड लोग जब बैठते हैं एक साथ और कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज करते हैं तो काफी फायदा होता है। तो जॉन रस्किन की एक बुक थी जिसका नाम था अनटू द लास्ट, ये बात यहां पर की गई थी, ठीक है। यहां पर बेसिकली वेल्थ के पीछे आपके एथिकल मींस होने चाहिए। वेल्थ को एक्वायर करना गलत बात नहीं है, लेकिन उस एक्विजिशन में this acquisition process of wealth should be ethical. ये नहीं कि आप डायमंड की माइनिंग कर रहे हो, उस माइनिंग में कई लोगों की जान जा रही है, लेकिन फिर भी आप वेल्थ एक्यूमुलेट कर रहे हो। नहीं, आपका वेल्थ का एक्यूमुलेशन करना नैतिक मूल्यों पर आधारित होना चाहिए, ठीक है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे कम्युनिटी लिविंग और रिसोर्सेज का शेयर करना, ठीक है। जैसे कार्ल मार्क्स ने जब कम्युनिज्म और इसके बारे में बात की थी, कम्युनिज्म जैसी फिलोसफी के बारे में, उसने कहा था from each according to his ability to each according to his need. तो वहां पर भी, ठीक है, ये जिस तरह की बातें वहां थी, यहां पर भी कुछ सिमिलर बातें थी। इसी के चलते Gandhi जी ने यहीं से इंस्पिरेशन ड्रॉ करते हुए 1904 में फिनिक्स फार्म डरबन के पास, ठीक है, ये साउथ अफ्रीका का देखो ये मैप है, राइट। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये डरबन है, ठीक है। देन दिस इज प्रिटोरिया, इसका आगे रेफरेंस आएगा। जोहानसबर्ग ये है जहां पर उनको होटल का रूम नहीं मिला था, right. And this is Cape Town, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जगहें हैं जिसका रेफरेंस आता रहेगा। तो आपकी सहूलियत के लिए, आपकी विजुअलाइजेशन के लिए इन जगहों को इस नक्शे में दिखा दिया गया है। हालांकि यूपीएससी ने कभी ऐसा सवाल पूछा नहीं है, पर बुरे वक्त में शायद नक्शा आपके काम आए, ठीक है। तो यहां पर इन्होंने फिनिक्स फार्म सेटल कर दिया और फिनिक्स फार्म, ठीक है, एक इन्होंने टॉलस्टॉय फार्म भी सेटअप करना है आगे जाकर, पर अभी सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि फिनिक्स फार्म को सेटल किया गया था और डिसएनफ्रेंचाइजमेंट बिल में एक सेटबैक लेने के बाद इसको सेटल किया गया था। और जॉन रस्किन की किताब का Gandhi जी के ऊपर काफी इन्फ्लुएंस था, तो उसके बाद इस फार्म को सेटल किया गया था, ठीक है। यहीं पर इन्होंने इंडियन ओपिनियन, ठीक है, यहाँ पे इंडियन ओपिनियन नाम का अपना जो एक अखबार था, ठीक है, उसको यहाँ पे ये ले आए, राइट। पूरा प्रेस और ऑफिस यहीं पे था और इंडियन ओपिनियन इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट माउथ पीस बन गया था। ये अपने विचारों की अभिव्यक्ति कि किस प्रकार से आ, साउथ अफ्रीका में अंग्रेज एट्रोसिटी कर रहे हैं, डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं, वो इस में से निकलता था, ठीक है, यहाँ से वो विचार व्यक्त किए जाते थे, ठीक है। और फिनिक्स फार्म में जो लोग रहना शुरू हो गए थे, आ, एक साथ एक्टिविटीज करते थे, इकोनॉमिक एक्टिविटीज, कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज, ठीक है, तो वहां पे काफी सारे लोग क्योंकि लाइक माइंडेड लोग थे, तो आगे जाके जब गांधी जी अपना सत्याग्रह स्टार्ट करेंगे एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच में, तो वहां पर यही वो लोग होंगे जो वहां के इनके फॉलोअर्स भी बनेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ लग गई। अब गांधी जी की जॉन रस्किन की बुक तो बताई मैंने आपको, अनटू दिस लास्ट, और भी कुछ किताबें जिनका इन पर असर था। तो जॉन रस्किन ने अपनी किताब अनटू दिस लास्ट में वेल्थ को डिफाइन किया है और बड़े ही ब्यूटीफुल तरीके में ये बताया है कि वेल्थ को मॉरल कंडीशंस के साथ या मॉरालिटी के साथ, एथिकल मींस के साथ एक्वायर करना चाहिए, ठीक है। इसमें आपको ऑनेस्ट रहना चाहिए और जस्टिस, न्याय, न्यायपूर्ण तरीके से वेल्थ को एक्वायर करना चाहिए, ठीक है। तो जॉन रस्किन की ये किताब के उनके ऊपर काफी असर था गांधी जी पर। फिर kingdom of God is within you, ये किताब लियो टॉल्स्टॉय द्वारा लिखी गई थी। यहां पर लियो टॉल्स्टॉय ने इस किताब में वायलेंस को कहा, कंडेम किया, वायलेंस को कहा कि वायलेंस से कि eye for an eye will turn the whole world blind. Gandhi ji ने यहां से इंस्पिरेशन ड्रॉ की, ठीक है। इन्होंने कहा कि रादर के आपको अगला इंसान कुछ गलत लग रहा है और उसके पीछे आप पड़ जाओ, डिस्ट्रक्शन करनी स्टार्ट कर दो, बेटर ये है कि आप अपने अंदर झांकिए, ठीक है, आप अपने अंदर झांकिए। तो इस किताब में इंडिपेंडेंट थिंकिंग, बहुत प्रोफाउंड मॉरालिटी, ठीक है, बहुत बड़े लेवल की मॉरालिटी और सत्यवादी होना, ऐसी कुछ बातें की गई हैं। इसी के साथ साथ हेनरी थूरो की सिविल डिसोबीडियंस नाम की एक किताब थी। इस किताब ने गांधी जी को यह बताया कि इनजस्टिस के खिलाफ खड़े होना चाहिए, अगर इनजस्टिस के खिलाफ, ठीक है। इसमें बेसिकली ऐसा था कि जो लॉ है, राइट, नेचुरल लॉ और मैन मेड लॉ, ये इसके बारे में पता है। अगर इंसान के द्वारा बनाया गया लॉ, ठीक है, जो नेचुरल लॉ है उसको कहीं ना कहीं अंडरमाइन कर रहा है, तो गिव अप दिस इंसान द्वारा बनाया गया लॉ। एग्जाम्पल कि यही जो डिसइनफ्रेंचाइजमेंट बिल है, जो डिस्क्रिमिनेशन कर रहा है, नेचुरल लॉ कहता है कि सभी व्यक्ति ईश्वर की देन है, ईश्वर के बनाए हुए बंदे हैं, ठीक है। तो जो लॉ ऐसी डिस्क्रिमिनेशन को प्रमोट करता है उसको तोड़ना भी अगर पड़े तो तोड़ देना चाहिए, और लॉ को तोड़ना सिविल डिसोबीडियंस कहा जाता है। आपका एक कॉन्सेप्ट भी यहां पर क्लियर कर देता हूं दोस्तों, नॉन कोऑपरेशन और सिविल डिसोबीडियंस में कई बार बच्चों को समझ नहीं लगता कि what do these things stand for. Non cooperation में क्या होता है कि आप कानून तोड़े बिना, ठीक है, किसी के साथ कोऑपरेट करना बंद कर देते हैं। मान लीजिए कि आपको ऑफिस आना है, ठीक है, ऑफिस ना आने पर आप कोई क्राइम नहीं कर रहे, कानून नहीं तोड़ रहे, आपने ऑफिस जाना बंद कर दिया, तो ये नॉन कोऑपरेशन है, ठीक है। लेकिन ऑफिस की बिल्डिंग को नुकसान पहुंचाना ये क्राइम है, तो अगर ऑफिस की बिल्डिंग को नुकसान पहुंचाया जाता है ये सिविल डिसोबीडियंस है। या फिर, ठीक है, एक Gandhi जी जब चंपारण में गए तो चंपारण में वहां के मैजिस्ट्रेट ने एक ऑर्डर जारी कर दिया, एक ऑफिशियल कानून जारी कर दिया कि Gandhi जी को इस सीमा के आगे ना आने दिया जाए। तो उन्होंने वो कानून तोड़ा, तो वो सिविल डिसोबीडियंस बन गया। या सबसे अच्छी एग्जांपल सॉल्ट टैक्स, ठीक है, लोग इंडिजिनस लोगों को, इंडियंस को सॉल्ट बनाने की अनुमति नहीं थी। Gandhi जी ने जब दांडी मार्च की तो दांडी पहुंच के उन्होंने जो सॉल्ट बनाया वो भी उन्होंने कानून तोड़ा, तो that is civil disobedience. Non cooperation में सिर्फ आपको कोऑपरेट नहीं करेंगे, तो ये मतलब अगर पता है तो एग्जाम में काफी काम आ सकता है, ठीक है। और इनका कहना था कि अगर कोई ऐसा कानून है जो इनजस्टिस को प्रमोट करता है, अगर उसको तोड़ना पड़े तो तोड़ देना चाहिए। तो हेनरी थुरो की civil disobedience का भी काफी इनके ऊपर असर था। एक और बहुत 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 महान किताब, बहुत महान ग्रंथ Gandhi जी का जिनके ऊपर इन्फ्लुएंस था वो थी भगवत गीता। भगवत गीता को ये संस्कृत में नहीं पढ़ पाए थे, ठीक है, और इन्होंने हिंदी में पढ़ी थी, राइट, उसकी ट्रांसलेशन बेसिकली पढ़ी थी। और जब जब भगवत गीता का उनके ऊपर असर हुआ तो उनको ये रिग्रेट हुआ कि मुझे संस्कृत क्यों नहीं आती, काश मैं ओरिजिनल फॉर्म में भगवत गीता पढ़ पाता, ठीक है। तो Bhagavad Gita had a profound impact on Gandhi ji as well. इन्हीं किताबों से इन्फ्लुएंस ड्रॉ करते हुए अब Gandhi जी ने जीवन के सात सिन बताए। सिन का मतलब होता है गलत काम, ठीक है। सात पाप बताए। सात पाप कौन है ये भी पता होना चाहिए, ठीक है, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है और मेंस की आंसर राइटिंग में भी काम आता है, ठीक है। तो सात पाप कौन से हैं Gandhi जी के? वेल्थ विदाउट वर्क, अगर आपको बिना कुछ काम किए आप वेल्थ एक्यूमुलेट कर रहे हो तो ये पाप है। जो भी आप पैसा कमा रहे हैं, जो भी आपके पास वेल्थ आ रही है, उसमें आपकी कंट्रीब्यूशन होनी चाहिए, ठीक है। ये चीज कहीं ना कहीं अगर आप मेंस लिखते हैं, ठीक है, mind it my friends, P two I में मैं ऐसे ही लिंक करवाता हूं बच्चों को, हिस्ट्री को बाकी सारी चीजों से लिंक करवा देता हूं। नेपोटिज्म की डिबेट जो चल रही है उसमें Gandhi जी के इन सात सिंस का पहला सिन अगर आप बताओगे, ठीक है, लिंक करके, डिपेंडिंग मेंस का क्वेश्चन कैसा आया है, आपकी एक्स्ट्रा वैल्यू एडिशन होगी, ठीक है। So this is very important, wealth without work, ठीक है, कि नेपोटिज्म, भाई भतीजावाद नहीं, आप में कुछ होना चाहिए, आप कुछ कर रहे हो, कुछ वैल्यू एडिशन कर रहे हो, उसका आपको वेल्थ मिलनी चाहिए। प्लेजर विदाउट कॉन्शियंस, ठीक है, कि आप प्लेजर लेते जा रहे हो लेकिन आपकी कॉन्शियंस जो है, आप में कॉन्शियंस है ही नहीं, ठीक है। तो ये क्या है, ये कहते हैं ना शराब और शबाब, कि वो उस तरह का, दिस इज अनदर सिन, ठीक है, उस उस तरह का हिसाब जो है प्लेजर विदाउट कॉन्शियंस, कि आप प्लेजर ले रहे हैं लेकिन आप में कॉन्शियस है ही नहीं। तो अगर कॉन्शियंस के बिना आप प्लेजर ले रहे हैं तो आप सेडिस्ट बन सकते हैं, यानी कि किसी और के दुख में आपको अगर खुशी मिल रही है वो पाप है, ठीक है। आपकी कॉन्शियंस होनी चाहिए कि अगर आपको प्लेजर मिल रहा है वो प्लेजर किसी और के दुख से डिराइव नहीं होना चाहिए। This is what this thing is saying, ठीक है। इसके बाद knowledge without character.
रावण बहुत ज्ञानी था, बहुत ज्ञानी, लेकिन कहीं ना कहीं कमी थी, कैरेक्टर में प्रॉब्लम थी। सो नॉलेज विदाउट कैरेक्टर ये भी पाप है, ठीक है। हिटलर जबरदस्त तरीके से उसने जर्मनी को एक हैंडीकैप्ड नेशन से कहां का कहां पहुंचा दिया, लेकिन कैरेक्टर में दिक्कत थी, ठीक है, दिमाग कहीं और चला गया तो वो कुछ और होना स्टार्ट हो गया। तो नॉलेज आपके पास अगर है, ठीक है, इवन 9/11 अटैक में भी इंजीनियर जो उस गैंग में शामिल था जिसने अटैक में one of the person who was there in 9/11 attack, वो इंजीनियर था, ठीक है, उसने अपने नॉलेज का गलत इस्तेमाल किया। तो कैरेक्टर सही होना चाहिए। कॉमर्स विदाउट मोरालिटी, क्या आप अगर व्यापार कर रहे हैं, ठीक है, एडल्टरेशन जैसी चीजें, वो भी पाप है। Science without humanity, scientific development कर रहे हैं लेकिन मानव जाति के बारे में सोचे बिना आप साइंटिफिक डेवलपमेंट कर रहे हैं तो दैट इज रॉन्ग। इसको आप एनवायरमेंटल इश्यूज के साथ भी लिंक कर सकते हो। Humanity without nature is nothing. Science without humanity अगर करेंगे, ठीक है, तो हमारी एग्जिस्टेंस भी अपने आप में एक क्वेश्चन मार्क है। रिलीजन विदाउट सैक्रिफाइस, धर्म बलिदान के बिना धर्म, ठीक है, अगर धर्म फॉलो करते हो और अगर अपनी ड्यूटी करनी है, ठीक है, धर्म का मतलब इंडिया में तो ड्यूटी होता है, ये तो अंग्रेज हैं अपने हिसाब से देखते हैं, तो रिलीजन में या धर्म को अगर फॉलो करते हो तो उसमें बलिदान का भी एक भाव होता है। अगर आप धर्म सिर्फ धर्म फॉलो करने के लिए फॉलो कर रहे हो उसका कोई फायदा नहीं, उसमें बलिदान का भाव भी रहता है। So religion without sacrifice is also a part of seven sins, one of the seven sins. Politics without principle, आप राजनीति कर रहे हैं लेकिन आपकी कोई आइडियोलॉजी ही नहीं है, ठीक है, हिपोक्रेसी, राइट, हिपोक्रेसी की भी कोई सीमा होती है, कहते हैं ना। तो पॉलिटिक्स विदाउट प्रिंसिपल, अगर आप राजनीति में हैं, आपके मूल सिद्धांत होने जरूरी हैं, आपका एजेंडा होना जरूरी है कि आप किस तरह का स्ट्रक्चर एस्पायर करते हैं, कि एक देश को या अपनी स्टेट को एक जगह से दूसरी जगह लाने के लिए क्या वेज एंड मीन्स आप आइडेंटिफाई करते हैं। सो इन किताबों का गांधी जी पर असर था और ये गांधी जी के सेवन सिंस थे। ऑप्शन में सिंपली आ सकते हैं कि कौन से इनमें से सेवन सिंस नहीं है। दोस्तों जिस तरीके से यहाँ पे लिंकेज की है, हमारे बैचेस में इसी तरह से लिंकेज होती है और 2024 की तरह अगर 2025 को कोई टारगेट कर रहा है उनके लिए भी हमारे पास एक बैच है, ठीक है। ये बैच बेसिकली स्टार्ट हो गया है, राइट। अभी इसमें सिर्फ इंट्रोडक्शन ही हुई है, ठीक है, इलेवेंथ मार्च से ये स्टार्ट हुआ था। लॉन्ग टर्म बैच है और इसका न्यू बैच आने वाला है, ठीक है। तो जब भी आपको लगे सही टाइम है तो एनरोल कर लेना। दोस्तों इस बैच में ना, क्योंकि हमें पता है कि वर्किंग और कॉलेज गोइंग प्रोफेशनल्स, ठीक है, वर्किंग प्रोफेशनल और कॉलेज गोइंग लोग इस बैच का फायदा ले सकते हैं। उनके पास इतना समय नहीं होता कि वो बहुत ज्यादा कंटेंट को डेली रिवाइज कर सकें। सो इस बैच में जो स्पीड हमारी है वो इस हिसाब से है कि एक दिन में हम उतना ही कराएं जितना आप डाइजेस्ट कर सकें।
ठीक है, तो 2025 को अगर कोई टारगेट कर रहा है तो उसके लिए बहुत अच्छा बैच है। इसमें भी सारे फीचर्स हैं, इसमें एक फीचर और है, ठीक है, 2024 वाला कोर्स आपको दो साल के लिए वैलिड रहेगा, ये कोर्स आपको तीन साल के लिए वैलिड रहेगा। अलॉन्ग विद दैट एक एडिशनल एडवांटेज इसमें क्या है, आ, यहां पर अगर आप 2024 की जनवरी तक आपको लगता है कि प्रीलिम्स दे सकते हो तो आपको प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स 2024 के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, ठीक है, और 2025 का तो डेफिनेटली मिलेगा ही। तो ये बैच का भी आप काफी फायदा ले सकते हैं। और अगर कुछ पैसे बचाने हैं, आपको यूज करना है एक बड़ा ही सिंपल सा और प्यारा सा कोड सी एस लाइव, ठीक है, studyiq के किसी भी कोर्स में आप ये पर्टिकुलर कोड अगर यूज करेंगे तो आपको मिलेगा मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट। चलिए यहां पर आते हैं। मॉडरेट अप्रोच में कुछ और भी इन्होंने एक्टिविटीज की थी, जैसे कि इन्होंने नेटल इंडियन कांग्रेस का स्थापन किया और इंडियन ओपिनियन जैसे मैंने बताया था 1903 में इन्होंने स्टार्ट कर दिया था और जितने भी साउथ अफ्रीका में इंडियंस के कंसर्न्स थे वो यहाँ पर इस अपने जर्नल से, ठीक है, और नेटल इंडियन कांग्रेस की मदद से इसको अभिव्यक्त करते थे। इंडियन ओपिनियन गांधी जी का एक माउथपीस बन गया। इसमें अब इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ये पता होना चाहिए कि ये हर हफ्ते पब्लिश किया जाता था, ये डेली नहीं था, ये वीकली था, ठीक है, एक बार वीकली था। ये अंग्रेजी भाषा और गुजराती भाषा दोनों में छपता था और इसके एडिटर कौन थे? मनसुख लाल नाजर, ठीक है, मनसुख लाल नाजर। और क्योंकि ये मॉडरेट अप्रोच है, मॉडरेट अप्रोच में क्राउन और ब्रिटिशर्स के खिलाफ बहुत ज्यादा वेहमेंट अपोजिशन नहीं देते थे गांधी जी, ठीक है, बहुत स्ट्रॉन्ग अपोजिशन नहीं देते थे। तो इन्होंने हमेशा ब्रिटिश क्राउन के प्रति वफादारी का भाव ही व्यक्त किया। बट हाँ, इनका मानना था कि शायद अंग्रेजों को हमारी व्यथा के बारे में पता नहीं है, इसलिए वो अनजान है, इसलिए गलत हो रहा है। अगर मैं अपने इंडियन ओपिनियन और नेटल इंडियन कांग्रेस की मदद से अंग्रेजों को और सरकार तक ये बात पहुंचा दूं कि कुछ गलत हो रहा है, तो उसके चलते वो सही डिसीजन ले पाएंगे, ठीक है। सो इन चीजों की मदद, मदद से और कई सारी पिटीशंस की मदद से वो ब्रिटिश पॉलिसीज में बदलाव लाने की कोशिश करते थे। लेकिन हुआ वही कि कुछ मतलब समथिंग जो टेढ़ी होती है वो सीधी नहीं होती और लातों के भूत बातों से नहीं मानते, ठीक है। तो यहां पर ये चीखते जा रहे थे लेकिन इनका कोई असर हुआ नहीं अंग्रेजों पर, तो इनको अपनी अप्रोच चेंज करनी पड़ी, इनको एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच अब फॉलो करनी पड़ेगी। एक्सट्रीमिस्ट अप्रोच में जो इनका सबसे पहला संघर्ष था वो था एशियाटिक रजिस्ट्रेशन बिल के खिलाफ। साउथ अफ्रीका की सरकार ने क्या किया, ठीक है, एक एशियाटिक रजिस्ट्रेशन बिल को प्रपोज किया जहां पर हर इंडियन को अगर वो साउथ अफ्रीका में रह रहा है उसको खुद को रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है, कि वो यहां पे रह रहा है, एक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिलेगा और हर टाइम उस सर्टिफिकेशन को अपनी पॉकेट में रखना पड़ेगा, ठीक है। ये सिर्फ इंडियंस के साथ था, ठीक है, सब कॉन्टिनेंट से जो लोग साउथ अफ्रीका में जाते थे तो ये भी डिस्क्रिमिनेटरी था। गांधी जी ने कहा कि हमें ही क्यों, हमें ही को यूज क्यों यूज करना पड़ेगा सर्टिफिकेट, यहां तो सभी के लिए करो, सब बराबर हैं, हमको क्यों कह रहे हो, ठीक है। और अगर आप रजिस्टर नहीं करते तो यह माना जाएगा कि आपने अपराध किया है और अप्रोप्रिएट पनिशमेंट दी जाएगी, ठीक है। कभी भी आपको रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करने को कहा जा सकता है और कभी भी पुलिस आपके घर आकर ये पेपर्स चेक करने के लिए आ सकते हैं। गांधी जी ने इस एशियाटिक रजिस्ट्रेशन बिल के विरोध करने के लिए पैसिव रेजिस्टेंस एसोसिएशन का संगठन किया 1906 में। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे आ जाना, ये देख लोगे आप, ठीक है। ये पैसिव रेजिस्टेंस एसोसिएशन 1906 में बनी। तो ये सिंपल सा सवाल आ सकता है आपसे कि पैसिव रेजिस्टेंस एसोसिएशन Gandhi जी ने कौन सी मुहिम के दौरान बनाई? तो एशियाटिक रजिस्ट्रेशन बिल को इसका विरोध करने के लिए Gandhi जी ने इसका निर्माण किया था, ठीक है। ये साउथ अफ्रीका की बात है, राइट। तो यहां पर लोग यूनाइट हुए और इस संगठन की मदद से एशियाटिक रजिस्ट्रेशन बिल के खिलाफ Gandhi जी का जीवन में सबसे पहला सत्याग्रह यहां पर हुआ, ठीक है, 1906 में साउथ अफ्रीका में। इंडिया में चंपारण, लेकिन अदरवाइज पूरे जीवन में ओवरऑल अगर हम बात करें तो वो साउथ अफ्रीका में एशियाटिक रजिस्ट्रेशन बिल के खिलाफ हुआ। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बच्चे इसमें बहुत गलती कर सकते हैं, ठीक है। आपसे ये सवाल पूछा जाए कि which of the following at which of the following places did Gandhi ji held his first satyagraha, ठीक है, और उसमें चंपारण भी है और एक option none of the above भी है, ठीक है। तो पता ही नहीं होगा कि आपको चंपारण नहीं नन ऑफ the above होगा उसमें, अगर साउथ अफ्रीका वहां मेंशन नहीं है, ठीक है। तो ऐसी चीजों से बचने के लिए ये इंफॉर्मेशन काफी आपके काम आ सकती है। अब एशियाटिक रजिस्ट्रेशन बिल में Gandhi जी ने जब विरोध करना शुरू किया, सत्याग्रह किया, ठीक है, इसमें कहा कि हम बॉयकॉट करेंगे सारे रजिस्ट्रेशन ऑफिसेस को, तो वहां पे मौजूद, ठीक है, सेक्रेटरी जो थे कॉलोनीज के, ठीक है, कॉलोनीज के जो सेक्रेटरी थे जनरल स्मट्स, इन्होंने इन ये एक असमंजस में आ गए, ठीक है। इनको था कि बहुत ज्यादा विरोध हो रहा है, क्रिटिसिज्म हो रहा है, इन, इनके जो अखबार वगैरह भी हैं उसमें भी काफी कुछ लिखा जा रहा है, ठीक है, और क्राउन का भी प्रेशर आ रहा है कि साउथ अफ्रीका में सिचुएशन हो क्या रही है। तो इन्होंने Gandhi जी को ऑफर किया कि हम इस बिल को, इस लेजिस्लेशन को वापस ले लेंगे अगर आप अपनी मर्जी से खुद ब खुद रजिस्ट्रेशन करवा लो, ठीक है, फोर्सफुली हम नहीं करेंगे। तो ये प्रॉमिस हुआ था, Gandhi जी ने कहा कि ये तो रीजनेबल लगता है, ठीक है, तो कर लेते हैं। अब आप लोग मुझे बताओ, क्या इनकी शक्ल देख के आपको लगता है ये प्रॉमिस फुलफिल करेंगे? नो, इन्होंने नहीं किया। इन्होंने बस एक बार रजिस्ट्रेशन करवा ली, उसके बाद कहा अब देखो भैया रजिस्टर तो हो ही चुके हो, तो क्या फर्क पड़ता है बिल अगर पास हो भी जाए, इसको एक्ट बना ही देते हैं, ठीक है। तो ये धोखा हुआ। Gandhi जी कह रहे थे कि हम बॉयकॉट कर रहे हैं, हम रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे। इन्होंने कहा अगर अपने आप रजिस्ट्रेशन कर दोगे तो हम ये कानून वापस ले लेंगे, तो फिर फोर्सफुली रजिस्ट्रेशन नहीं करवानी पड़ेगी। बट जब रजिस्ट्रेशन हो गई तो इन्होंने कहा कि चलो अब तो हो गई, ठीक है, अब तो रखो जेब में, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट अगर बन ही गए हैं तो रखो जेल में, जेब में। Gandhi जी ने कहा कि अच्छा ज्यादा स्मार्ट बन रहे हो, ये लो मैं इसको आग लगाता हूं। उन्होंने आग लगाई, उनका देखा देखी उनके साथियों ने भी आग लगानी शुरू कर दी, जो उनके फिनिक्स फार्म के कई साथी थे, ठीक है। और डर, लोगों का डर एक तरीके से अंग्रेजों के, अंग्रेजों को लेकर जो उनके मन में था वो खत्म हो रहा था। जब उन्होंने ये सब करना शुरू किया, ये सत्याग्रह था, दिस इज नॉन कॉपरेशन, ठीक है, दिस इज नॉन कॉपरेशन कि मैं सत्य जो है कि ये डिस्क्रिमिनेटरी है तो मैं इसको फॉलो नहीं करूंगा, ठीक है। In fact this is civil disobedience to be precise, ठीक है, आई करेक्ट दिस, ये civil disobedience है। यहाँ पर अब वो कानून तोड़ रहे हैं, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, आग लगा रहे हैं, अब कानून तोड़ा जा रहा है, राइट। बहुत सारे लोगों ने क्योंकि ये सेम चीज की, अब उनको जेल में डाल दिया गया, कानून तोड़ा है तो, ठीक है, दिस इज civil disobedience. ये भी सबसे पहले गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में ही की थी। अब जब बहुत सारे सत्याग्रही जेल में चले गए हैं, गांधी जी भी जेल में गए थे पर उनको बाद में छोड़ दिया गया था। ये सत्याग्रही के परिवार के लोगों का पालन पोषण करने की परेशानी आ रही थी, तो गांधी जी ने कहा कि जिस प्रकार एक फिनिक्स फार्म बना है, मैं टॉलस्टॉय फार्म भी बनाऊंगा, ठीक है। तो इन्होंने टॉलस्टॉय फार्म का भी स्थापन किया 1910 में, ठीक है, ये भी साउथ अफ्रीका में ही था। और यहां पर इन सत्याग्रही जो जेल में है, इनकी फैमिलीज ताकि परेशान ना हो, तो इनके लिए टॉलस्टॉय फार्म बन गया। यहाँ पर भी कम्युनिटी लिविंग हो रही है, कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटीज अंदर कर रहे हैं, ठीक है, कुछ कल्टीवेशन अपने आप कर रहे हैं, वहीं से खाना बना रहे हैं, जैसे आश्रम होता है ना, ये आश्रम ही था, ठीक है, वहां पे खाना बन रहा है, एक दूसरे का साथ दे रहे हैं, ठीक है, कोई कढ़ाई का काम कर रहा है, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटी से अपना पालन पोषण कर रहे हैं। तो यहां पर ये सिग्निफिकेंस हुई। और 100 साल बाद गांधी जी ने कहा कि ताकि यूपीएससी इस पे सवाल बना सके कि सबसे पहले फिनिक्स फार्म आया है टॉलस्टॉय फार्म, तो ये लो टॉलस्टॉय फार्म आपके लिए, राइट। अब इनके इस जेस्चर को देखते हुए बहुत से लोगों ने इनको सपोर्ट भी किया, जिसमें प्रोमिनेंट नेम्स थे, इनके एक मित्र थे, जर्मनी के थे, हरमन कैलनबैक, ठीक है, इन्होंने गांधी जी को फंड्स प्रोवाइड किए ताकि ये टॉलस्टॉय फार्म चल सके और इन सत्याग्रहियों को के परिवारजनों को सपोर्ट मिल सके। रतन जी टाटा ने, निजाम ऑफ हैदराबाद ने, मुस्लिम लीग ने भी और कांग्रेस ने, सभी ने फंड्स प्रोवाइड किए, ठीक है। तो Gandhi ji was very popular due to his activities in South Africa even before he reached India. जब ये सत्याग्रह बहुत वाइड लेवल पर होना स्टार्ट हो गया, ठीक है, तो वहां पर आ, सरकार थोड़ी सी टेंशन में आ गई। यहाँ पर ना किंग जॉर्ज फाइव की कोरोनेशन, ठीक है, ताजपोशी होनी थी, तो सभी अधिकारियों के ऊपर ये प्रेशर था कि अपनी सारी कॉलोनीज में एकदम डिसिप्लिन रहे। तो ये क्योंकि प्रेशर था क्राउन का कि किंग जॉर्ज फाइव की कोरोनेशन सही से होनी चाहिए, कुछ चूचड़ा नहीं होनी चाहिए, अगर चूचड़ा हुई तो किंग जो है नाराज हो सकता है, किंग के बारे में गलत नहीं कुछ जाना चाहिए मैसेज, ठीक है। तो यहां पर गवर्नमेंट ने ना थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश की, दिखाया कि हाँ आपकी जो भी डिमांड्स है हम मान लेंगे, एक बार ताजपोशी होने दो, किंग की ताजपोशी होगी ना उसके बाद हम सब कुछ ठीक कर देंगे, ठीक है। तो सत्याग्रहियों ने अपना प्रोटेस्ट थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया, ठीक है, बट वही बात अंग्रेज प्रॉमिस तोड़ते हैं। तो जब प्रॉमिस नहीं रखा गया 1913 में इन्होंने फिर से अपना प्रॉमिस स्टार्ट कर दिया, ठीक है, और अपनी डिमांड्स रखी कि इस रजिस्ट्रेशन जैसे घटिया एक्ट को हटाया जाए। अंग्रेजों ने पोल टैक्स भी स्टार्ट किया था। पोल टैक्स में क्या होता था कि जितने भी इंडेंचर्ड लेबर्स हैं, ठीक है, इंडेंचर्ड लेबर्स को यहां से अफ्रीका में प्लांटेशन वर्कर्स की तरह ऐसे काम करवाया जाता था, तो उनके ऊपर एक टैक्स लगता था, तीन पाउंड उनको देने पड़ते थे, जबकि उनकी आमदनी केवल दस शिलिंग की होती थी। आप ये समझ लो कि किसी की दस पैसे आमदनी है उसके ऊपर तीन रुपए का टैक्स लग रहा है, मेक्स नो सेंस, राइट। इसी के साथ साथ immigration law was very faulty and एक सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, एक जजमेंट दी कि जो मैरिज साउथ अफ्रीका में, ऐसा भी एक जजमेंट से एक कानून ऐसा बन गया कि जो भी वहां पर शादियां हैं जो क्रिश्चियन रिचुअल्स के हिसाब से नहीं हुई, ठीक है, हिंदूज की जो शादियां होंगी या सिख्स की या मुस्लिम्स की शादियां होंगी वो क्रिश्चियन रिचुअल्स में नहीं होंगी, तो ऐसी शादियों को अमान मतलब अमान्यता दे दी गई कि हम रिकॉग्नाइज नहीं करते अंडर लॉ। और जो बच्चे हैं दे आर इलीगल किड्स, तो ये हमारी महिलाओं की मान सम्मान के ऊपर एक बहुत गहरा दंश था, ठीक है। तो बहुत जबरदस्त रेजिस्टेंस और सत्याग्रह इन सभी चीजों के खिलाफ हुआ। कॉन्सिक्वेंटली अंग्रेजों को झुकना पड़ा और जनरल स्मट्स को इंडियन रिलीफ एक्ट ऑफ 1914 पास करना पड़ा। इस एक्ट के जरिए ये जो पोल टैक्स था लेबरर्स के ऊपर, इंडेंजर्ड लेबरर्स के ऊपर, वो हटा दिया गया और ये लेबरर्स फ्री हो गए, ठीक है। मैरिजेस जो भारतीय रिचुअल्स के हिसाब से होती है, चाहे वो मुस्लिम्स की हो, हिंदुओं की या सिखों की, तो उसको कहा गया कि ये लीगल है, ठीक है। कोई ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्रिश्चियंस ही मैरिज करते हैं, आपने जिस हिसाब से रिचुअल्स आपने फॉलो किए हैं इट इज फाइन। और एक जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, यानी कि रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट या डोमिसाइल सर्टिफिकेट एक ही बात है, अगर आपके पास है तो ये सिर्फ अफ्रीका में एंटर होने के समय चाहिए होगा, ताकि वो सर्टिफिकेट में आपको वो दिखा सको कि आप साउथ अफ्रीका में इंडियन हो लेकिन साउथ अफ्रीका में ही रह रहे हो, ठीक है। तो वो domicile certificate of South Africa आपको सिर्फ जब अफ्रीका साउथ अफ्रीका एंटर करना होगा तभी दिखाना होगा, विच इज फेयर, ठीक है। ये पासपोर्ट की तरह एक तरीके से काम कर रहा है। तो ये डिमांड्स, एक मीटिंग हुई थी सी एफ एंड्रयूज, वाइसरॉय हार्डिंज और जनरल स्मट्स की, इन्होंने डिस्कशन की और डिस्कशन के चलते इन्होंने ये फैसला किया कि हम ये चीजें इंडियंस की ये इस डिमांड्स को फुलफिल कर देंगे। तो कॉन्सिक्वेंटली ये सारी चीजें हमारे सामने आती हैं। तो इस प्रकार से गांधी जी ने साउथ अफ्रीका में अपने सत्याग्रह को एक तरीके से बहुत वाइड और एक पॉपुलर मूवमेंट बना लिया। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीजें समझ लगी और आप ये अप्रिशिएट कर पा रहे हो। अब बीच में गांधी जी एक बार इंडिया आए थे प्रॉपरली, तो देखो 1915 में आएंगे ये 9 जनवरी को, ठीक है, जिसको हम प्रवासी भारतीय दिवस की तरह भी मनाते हैं। लेकिन पहली बार, पहली बार नहीं, अपने साउथ अफ्रीका में जो इनका एक आंदोलन चल रहा था उसमें पहली बार ये 1901 में एक बार यहां पर आए थे, ठीक है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में इन्होंने एक एड्रेस दिया था, ठीक है, एक स्पीच दी थी, राइट। तो वहां पे इनका पहली बार एक तरीके से इंडिया में, साउथ अफ्रीका जाने के बाद इंडिया में इनकी थोड़ी सी एसोसिएशन होनी स्टार्ट हो गई थी। इसी के साथ साथ इन्होंने कैलकाटा सेशन ऑफ कांग्रेस भी अटेंड किया था 1901 में। कैलकाटा सेशन ऑफ कांग्रेस 1901, जिसमें गांधी जी मौजूद थे, उनको प्रेसाइड किया था डीई वाचा ने। तो कांग्रेस के साथ गांधी जी का सबसे पहला कॉन्टैक्ट इस सेशन में हुआ था, इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम।
राइट। इसी सेशन के दौरान फिरोज शाह मेहता, बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले और बाकी कुछ दिग्गज लीडर्स की मदद से, ठीक है, दिग्गज लीडर्स के चलते उनके कॉन्टैक्ट में बेसिकली आ गए, राइट। और जब गांधी जी इंडिया में आए थे, वो Gopal Krishna Gokhale was the person जिनके इन्फ्लुएंस में फिर गांधी जी ने डिसाइड किया कि साउथ अफ्रीका की लर्निंग्स को मैं इंडिया में भी अप्लाई करूं, ठीक है। ही वॉज द पर्सन जिन्होंने परसुएड किया था गांधी जी को इंडिया में आने के लिए, राइट। और इस सेशन में गांधी जी ने, ठीक है, हालांकि इतने बहुत ज्यादा एसोसिएशन नहीं थी, लेकिन एक रेजोल्यूशन पास यहां पर करवा दिया जो कि साउथ अफ्रीका में रह रहे भारतीयों की फेवर में था और उनसे रिलेटेड था, राइट। और अर्ली 1915 तक वो हालांकि अफ्रीका में ही रहे थे, लेकिन इंडिया में भी काफी फेमस हो गए थे। एक और फैक्ट याद रखना कि गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को माना जाता है और गोपाल कृष्ण के पॉलिटिकल गुरु महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है, एमजी रानाडे, ये हैं, राइट। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है, एक फैक्ट है, याद रखना। इसके बाद जब 1915 में गांधी जी यहाँ पर आ जाएंगे तो बहुत सारे उन्होंने आंदोलनों को लीड करना है, तो वो अपने आप में हमारा freedom struggle का पार्ट है। तो उसमें non cooperation, civil disobedience, Gandhi Irwin pact, first round table conference, second round table conference, individual satyagraha, quit India movement, ये सारी चीजें आती हैं, ठीक है। इसमें गांधी जी के बारे में एक और चीज आप याद रखना, केवल एक कांग्रेस का सेशन था जिसको गांधी जी ने प्रिजाइड किया था, वो कौन सा था? 1924 का बेलगाम का कांग्रेस सेशन, ठीक है, जो आज की डेट में डिस्प्यूट में चल रहा है बिटवीन महाराष्ट्र एंड कर्नाटका, ठीक है। तो कर्नाटका के पास से महाराष्ट्र क्लेम करता है उसको कि ये मराठी स्पीकिंग पॉपुलेशन है तो ये हमारा होना चाहिए। तो 1924 का बेलगाम सेशन इकलौता ऐसा सेशन था जिसको गांधी जी ने प्रिजाइड किया था, ठीक है। अब इंडिया में जब वो प्रॉपरली फिर आ गए थे नाइन्थ जनवरी 1915 में, तो इनिशियली तो उन्होंने डिसाइड किया कि मैं सिर्फ ऑब्जर्वेशंस करूंगा। ऑब्जर्वेशंस करने के बाद लोकल कुछ इश्यूज थे जिनको उन्होंने सोचा, मुनासिब समझा कि मैं इसको एड्रेस करूंगा, ठीक है। तो चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा सत्याग्रह, ये इंपॉर्टेंट है। चंपारण में क्या था, चंपारण का जो मुद्दा था वहां पर इंडिगो फार्मर्स थे, जर्मन डाई आ चुकी थी। आपको पता है कि इंडिगो नील है, नील को इंडिगो कहा जाता है, कपड़े को सफेद करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है, लेकिन जब जर्मन डाई आ गई तो इंडिगो की इतनी जरूरत नहीं पड़ रही थी, ठीक है। तो इंडिगो प्लांटर्स वो लोग होते थे जिन्होंने ठेका लिया होता था इंडिगो प्रोवाइड करने का। अब जब जर्मन डाई सस्ती मिल रही है तो ऑब्वियसली ये प्लांटर्स का नुकसान होगा क्योंकि इनका इंडिगो महंगा है। तो अपने प्रोडक्ट को कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए, ताकि अपना प्रोडक्ट ये बहुत सस्ता बना पाए, इन्होंने फोर्सफुली जो किसान लोग थे उनको फोर्स कर रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा इंडिगो उगाओ, ठीक है, कि 320 पार्ट के ऊपर, अपनी जमीन के तीन बाई ट्वेंटी पार्ट के ऊपर इंडिगो की कल्टीवेशन करो और जो सस्ते प्राइस पे हम लेना चाहते हैं वो सस्ता प्राइस दो। और आपको ये बता दूं कि इंडिगो की कल्टीवेशन से सॉइल की क्वालिटी इतनी डाउन हो जाती है कि अगले साल उसी जगह पर दोबारा इंडिगो नहीं कल्टीवेट हो सकता, राइट। और सॉइल की क्वालिटी डाउन होने से जो खाने की चीजें होती है ना, वीट वगैरह, ये भी कल्टीवेट नहीं हो सकती। यही रीजन था जिसकी वजह से मान लो आज इधर इंडिगो उगाया, अगले साल यहाँ पे, अगले साल यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, और एक टाइम ऐसा आया कि ये पूरा लैंड आपका गेहूं तक नहीं उगा सकता। तभी फैमिन आए हुए हैं, तभी फैमिन आते थे अंग्रेजों के शासन में, ठीक है। तो आई होप ये चीज आपको समझ लग गई है, राइट। तो इसका विरोध करने के लिए राजकुमार शुक्ला ने गांधी जी को चंपारण बुलाया, ठीक है। राजकुमार शुक्ला ने गांधी जी को चंपारण बुलाया, राइट। तो चंपारण जब वो आए तो पहले तो अंग्रेजों ने उनका आना मना कर दिया, गांधी जी ने कानून तोड़ा, तो ये उनका सबसे पहला सिविल डिसोबीडियंस इंडिया में था, ठीक है। कानून था, कानून एक ऑफिशियल ऑर्डर कहा था कि गांधी जी ना एंटर हो, लेकिन गांधी जी फिर भी एंटर हुए। उसके बाद जब सरकार को ये लगा कि नहीं मामला बिगड़ सकता है, एक अपॉइंटमेंट कमेटी बना देते हैं जो कि इस मुद्दे को सॉल्व कर सके, तो उस अपॉइंटमेंट कमेटी में गांधी जी भी मेंबर थे, ठीक है। गांधी जी ने कन्विंस कर दिया अथॉरिटीज को कि तिनकाटिया सिस्टम इसको अबॉलिश करने की जरूरत है, ठीक है, और जो पेजेंट हैं उनको कंपनसेट करना चाहिए जो गलत तरीके से उनसे एक्सट्रैक्ट किए गए थे ड्यूज, ठीक है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव बनाना है तो ज्यादा इंडिगो एक्सट्रैक्ट कर लिया गया था चीप प्राइस पे, दैट वाज इलीगल। ऐसे इलीगल एक्सट्रैक्शन के लिए गांधी जी ने कहा कि ये किसानों को मुनासिब जो भी मुआवजा है वो प्रोवाइड करवाया जाए, राइट। लेकिन बाद में एक कॉम्प्रोमाइज हुआ और कहा गया कि सिर्फ पच्चीस परसेंट जो मनी लिया गया है, ठीक है, पच्चीस परसेंट का जो पैसा है वो मुनासिब कराया जाएगा। जैसे मान लो कि हजार रुपए का इंडिगो गलत तरीके से ले लिया गया तो उस हजार रुपए का ढाई सौ रुपया इनको मिल जाएगा, ठीक है, किसानों को वापस मिल जाएगा, ठीक है। तो कॉम्प्रोमाइज से ये मुद्दा सॉल्व हो गया। अहमदाबाद में मिल स्ट्राइक हुई थी। अहमदाबाद में क्या था कि एक मिल था, राइट, वहां पर किसानों नहीं लेबरर्स की एक डिमांड थी, लेबरर्स का प्लेग बोनस, प्लेग बोनस था कि एक बीमारी फैली थी अहमदाबाद में, राइट, तो उसके चलते थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा दिया जाता था वर्कर्स को ताकि वो प्लेग से जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है, उनके साथ डील कर सकें। तो इसको वापस लेने का डिसाइड किया गया, राइट। और ये वर्कर्स कह रहे थे कि हमें पचास परसेंट की हाइक चाहिए वेजेस में, वो तो की नहीं, प्लेग बोनस उल्टा और वापस ले लिया, ठीक है, वो भी नहीं मिल रहा, right. So war time inflation भी चल रही थी, नाइनटीन एटीन का समय, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो महंगाई बढ़ी हुई थी वो भी प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो ना हाइक मिल रहा है, इन्फ्लेशन अलग से है, और उसमें से आप उनकी वेज का एक हिस्सा भी वापस ले रहे हैं। तो वर्कर्स ने स्ट्राइक करना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा कि हमें प्रॉपर हाइक दो। प्रॉपर हाइक मिली नहीं, सिर्फ बीस परसेंट मिली, जिससे वर्कर संतुष्ट नहीं थे। तो यहां पर अनुसुईया साराभाई, इन्होंने गांधी जी को अप्रोच किया और कहा कि अहमदाबाद में प्रॉब्लम है, यहां पर आइए, ठीक है। तो राजकुमार शुक्ला वॉज कहां पर? चंपारण में। अनुसुईया साराभाई यहां पर अहमदाबाद में गांधी जी को लेके आए, राइट। तो यहां पर स्ट्राइक पे गए। स्ट्राइक पे इन्होंने कहा कि थर्टी फाइव परसेंट की डिमांड रखो, कि फिफ्टी परसेंट की जगह थर्टी फाइव परसेंट इंक्रीज मांगो। गांधी जी ने वर्कर्स को सजेस्ट किया। वर्कर्स हड़ताल कर रहे थे, ठीक है।
जो अथॉरिटीज थी वो भी उनको दबाने की कोशिश कर रही थी, वर्कर्स का जो मोराल था वो डाउन हो रहा था। तो वहां पर गांधी जी ने उनके मोराल को अप करने के लिए फास्ट अनटू डेथ भी रखा कि मैं भूखा रहूंगा, मैं या तो मर जाऊंगा या आप हमारी डिमांड्स फुलफिल कर लो। तो इससे वर्कर्स का काफी ज्यादा मोराल बूस्ट हुआ, अथॉरिटीज भी डर गई, तो वो झुक भी गई, ठीक है। तो गांधी जी का इंडिया में आकर first fast unto death Ahmedabad में होना हुआ, ठीक है। पूना पैक्ट नहीं, यहां पर हुआ था सबसे पहला फास्ट अनटू डेथ, ठीक है। तो फाइनली मिल ओनर जो थे वो मान गए, ठीक है, एंड अकॉर्डिंगली 35% की हाइक इनको मिल गई। तीसरा जो इनका आंदोलन था वो था खेड़ा का, ठीक है। पहले अहमदाबाद का हुआ था, उसके बाद खेड़ा का सत्याग्रह इन्होंने किया। यहां पर सूखा पड़ा था खेड़ा में, ठीक है, गुजरात की डिस्ट्रिक्ट है, सूखा पड़ा था। और एक रेवेन्यू कोड चलता था खेड़ा में जो कहता था कि अगर यील्ड नॉर्मल प्रोड्यूस के एक चौथाई से कम है, ठीक है, तो फिर फार्मर को मतलब रेवेन्यू से नहीं लिया जाएगा। तो ड्रॉट की वजह से ये नॉर्मल यील्ड, नॉर्मल यील्ड मतलब कि अगर हजार किलो गेहूं है, अगर ढाई सौ गेहूं, ढाई सौ किलो से वो कम कल्टीवेट हुई तो फिर उनसे लगान नहीं लिया जाएगा, लेकिन इनसे लगान लिया जा रहा था, राइट। और जो लगान नहीं दे रहे थे उनकी प्रॉपर्टी कॉन्फिस्केट की जा रही थी, राइट। तो ये तो नाजायज है, ठीक है। तो यहां पर गांधी जी फिर से गए और ट्वेंटी सेकेंड मार्च 1918 में गांधी जी ने यहां पर सत्याग्रह लॉन्च किया और कहा कि कोई टैक्स ना पे करो, ठीक है। तो ये भी टैक्स ना पे करना भी एक तरीके का civil disobedience ही है, क्योंकि लॉ तोड़ा जा रहा है, राइट। तो यहाँ पे गांधी जी ने कहा कि टैक्स ना पे किया जाए, ठीक है। और इसमें गांधी जी मेनली स्पिरिचुअल हेड थे। यहाँ पे बहुत सारे लोग, वल्लभ भाई पटेल, नरहरि पारेख, मोहनलाल पांड्या और रविशंकर व्यास, ठीक है, इन्होंने गांधी जी को काफी सपोर्ट किया। और ग्राउंड लेवल पर गांधी जी स्पिरिचुअल हेड थे, ग्राउंड लेवल पर इन सारे लीडर्स ने यहां पर वर्क किया और यहां के एक्सपीरियंस के बेसिस पे ये गांधी जी की अगली मूवमेंट्स में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे, ठीक है। तो पॉलिटिकल, एक्चुअल पॉलिटिकल लीडरशिप इन लोगों ने दी। Gandhi ji was spiritual head, ठीक है, वो एक फिग्यूरेटिव हेड थे। और इसका समाधान क्या निकला कि गवर्नमेंट ये मान गई कि हाँ रेवेन्यू कोड हमें मानना चाहिए और हम इस टैक्स को, ठीक है, अभी के लिए सस्पेंड कर रहे हैं, राइट। और जो रेट ऑफ टैक्स अगले साल के लिए है उसमें भी रियायत दी जाएगी, ठीक है, और जितनी कन्फिस्केटेड प्रॉपर्टी है वो सारी प्रॉपर्टी वापस कर दी जाए। तो ये था गांधी जी के बारे में। अब कुछ एमसीक्यूज हमने करने हैं, बिना एमसीक्यूज के बात नहीं बनेगी दोस्तों। तो ये एमसीक्यूज के आंसर्स आप लोग कमेंट में साथ साथ लिखिए, ठीक है। एमसीक्यूज के आंसर्स को कमेंट में, लाइव कमेंट नहीं, नीचे वाले कमेंट्स में साथ साथ लिखिए, ठीक है। I want कि इसमें मैक्सिमम पार्टिसिपेशन आपकी हो। Let us सी कितनों क्या करेक्ट होता है, ठीक है। और अपना स्कोर भी बताना। क्वेश्चन फर्स्ट है, what was the first venture by Gandhi ji in all India politics? ठीक है, ऑल इंडिया पॉलिटिक्स में गांधी जी का सबसे पहला वेंचर क्या था? 1999 में ये सवाल आया था, ठीक है, 1999 में ये सवाल आपसे पूछा गया था। क्या आंसर है इसका? चंपारण मूवमेंट। अब इसमें ना एक कंफ्यूजन होती है बच्चों को। देखो चंपारण ना लोकलाइज्ड मूवमेंट है, ठीक है, इट इज लोकलाइज्ड, राइट। लेकिन ऑल इंडिया पॉलिटिक्स की अगर बात करें, उसमें पहली बार जो गांधी जी जब साउथ अफ्रीका से वापस आए, तो वापस आके एक साल तो उन्होंने कुछ किया नहीं, तो सबसे पहला मुद्दा जो उन्होंने पकड़ा वो चंपारण का था, ठीक है। तो पूरे भारत की पॉलिटिक्स में मतलब पहला मुद्दा उन्होंने चंपारण का पकड़ा था। अगर यहीं पे होता कि पैन इंडिया मूवमेंट कौन सी थी गांधी जी की सबसे पहली, तब बात ही कुछ और होती, ठीक है, तब यहाँ पे कोई और चीज आनी थी, राइट। तो चंपारण इंडिया में आके चंपारण मूवमेंट उन्होंने सबसे पहले की थी, तो आंसर इसका सी बनेगा। तो क्वेश्चन वन का आंसर सी है। क्वेश्चन टू पे चलते हैं। Where did Gandhi ji launched his first first successful satyagraha after returning from South Africa? अब देखो दोस्तों, 1999 में जो सवाल पूछा गया है, 2000 में देखो दोबारा वर्ड्स को चेंज करके पूछ लिया गया। और कई लोग कहते हैं कि यूपीएससी में तो सवाल आते हैं, रिपीट नहीं होते, क्यों नहीं हो रहे, और तो रहे हैं। क्या आंसर होगा इसका? अगेन इसका आंसर भी ऑप्शन सी ही है, चंपारण। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। At which one of the following places, ये क्वेश्चन थ्री है, क्वेश्चन थ्री का भी आंसर लिखना। At which one of the following places did Mahatma Gandhi first start his satyagraha in India? ठीक है, तो ये क्या आंसर बनेगा? चंपारण, ठीक है, इसका आंसर करो। क्वेश्चन फोर का, which of the following are the correct reasons for the decline of revolutionary movement after 1918? ठीक है, ये आपको टॉपिक से थोड़ा हट के दिया गया है, ठीक है, उसका भी लिंक मतलब इस समय काल से दौरान के दौरान ही सारी चीजें हो रही थी, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसका सवाल दे पाएंगे। ठीक है, डिक्लाइन जो रेवोल्यूशनरी मूवमेंट की 1918 के बाद हुई, उसका क्या कारण था? Lack of popular response, stern government repression along with series of draconian laws, release of all political prisoners arrested under Defence of India Act. क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर बनेगा डी। ये सारे ही रीजंस हैं। पॉपुलर रिस्पॉन्स रेवोल्यूशनरी मूवमेंट में घट गया क्योंकि गांधीयन पॉलिटिक्स का एरा स्टार्ट हो गया। ठीक है, तो गांधीयन पॉलिटिक्स के एरा स्टार्ट होने के बाद लोगों को एक चैनल मिल गया जहां पे वो अपनी एनर्जीज सत्याग्रह के मेथड्स में लगा सकते हैं नॉन वायलेंट तरीके से। So first should be in our answer. Second कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ने रिप्रेशन की, ठीक है, बहुत ड्रेकोनियन लॉज आए तो बहुत से लोग डिस्करेज हो जाते हैं, ठीक है, फिर इन एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने से, और जब ऑल्टरनेट दिख रहा हो जहां पे थोड़ा कम रिस्क है तो फिर वहीं पे जाएंगे वो। Release of all political prisoners arrested under Defence of India Act, ठीक है, ये चीज भी हुई थी, राइट, ये भी डेवलपमेंट हुई थी, तो इसका आंसर ऑप्शन डी है। ठीक है, ये हम अपने P2I में भी इसको बड़े अच्छे से कवर करते हैं। अच्छा, गांधी जी के इनिशियल पॉलिटिकल स्ट्रगल के कॉन्टेक्स्ट में आपको इन्हें क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है। बताओ इसका क्या आंसर होगा? दिस इज क्वेश्चन फाइव। क्या आंसर होगा इसका? सबसे पहले क्या हुआ था? चंपारण। चंपारण के बाद अहमदाबाद, अहमदाबाद के बाद खेड़ा, तो three one two will be the answer, option C answer बन गया। ठीक है, ये बताओ इसका आंसर बताओ। मैच टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, और आजकल ना ये तो पहले आते थे, आजकल हो गया है only one pair is correctly match, two pairs are correctly match, ऐसे सवाल भी बन जाते हैं। बताओ क्या आंसर होगा इसका। चंपारण सत्याग्रह का रीजन क्या था? ये कह रहे हैं failure of British authorities to compensate the farmer for drought. ये चंपारण का था कि खेड़ा का था? ये खेड़ा का था, ठीक है, तो ये गलत हो गया। अहमदाबाद का क्या रीजन था? ये कह रहे हैं discontinuation of plague bonus by mill owners and reluctance to hike wages, ये बिल्कुल सही है, अहमदाबाद में यही मुद्दा था। और खेड़ा का ये कह रहे हैं forcing the peasants to grow indigo on three by twenty part of total land, ये गलत है, ये चंपारण का था। तो यूपीएससी का ना पैंतरा है ये इंटरचेंज करने का, तो फर्स्ट और थ्री को यहाँ पे इंटरचेंज किया हुआ है, सिर्फ सेकंड आपका करेक्टली मैच पेयर है, आंसर क्या बन गया? आंसर बी बनेगा। ठीक है, करेक्टली मैच पूछा है, करेक्टली मैच सिर्फ सेकंड वाला है, तो आंसर बी बनेगा। ठीक है, ये पीडीएफ में मैं ठीक करके आपको प्रोवाइड कर दूंगा, राइट। सो दोस्तों ये था गांधी जी के बारे में एक क्विक रिवीजन। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि इससे आपकी अच्छी रिवीजन हो चुकी है और इस टॉपिक से जितने भी सवाल आएंगे आप कॉन्फिडेंटली उनको सॉल्व कर पाएंगे, राइट। सो studyiq के यूट्यूब चैनल के साथ बने रहिए, अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। ईश्वर से मेरी प्रार्थना है कि जितने एफर्ट्स शिद्दत से आप लगा रहे हैं अपने प्रिपरेशन एग्जाम की तैयारी में, उससे दस गुना ताकत भगवान की जुड़ जाए उसमें, और आप अपना सक्सेस जरूर अचीव करें। और कोर्सेज में एनरोल करने के लिए यूज द कोड सी, ठीक है, क्या यूज करना है कोड, ठीक है, कौन सा कोड है, बड़ा ही प्यारा कोड है, use the code C S live, ठीक है, इससे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। बहुत जल्द फिर आपसे हम क्लासेस में मिलेंगे। Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।